अगर आज पी इस चैनल पे ने हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में ने एक लिंक दिया उस लिंक को क्लिक करना होगा जिसे आप उस लिंक को क्लिक करोगे वेबसेट का एक पेज ओपन हो जाएगा फिर उस website के page पे आपको नीचे ले जाना है नीचे जाने के बाद आपको एक preset link का button दिख जाएगा उसे click करना है जैसे आप उसे click करोगे ये preset आपके highlight motion app में import हो जाएगा Google Drive इस से के कुछ चीज़े करने की जुरूरत नहीं है ये की click में काम हो जाएगा तो इसमें आपको दिख रहा होगा add your photo जहाँ जहाँ आप एक भी add your photo दिख रहा है उदर आपको सिफ अपने gallery में सिफ photo add करने इसमें effect मैंने पहले एक सीर डाल कर रखका हो है तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है एक एक करके आप सारे photo इसमें add करते जहें तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए एटिंग के साथ तपते के लिए बाए